कर दोस्तों स्वाइक दप अपने चैनल जी की स्टुडेंट पर अपडेट्स में आज की वीडियो में बात किरेंगी ओल्ड पेपर के बारे में आप लिए को बताते हैं कि हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें जमूज उन्वेस्टी के ओल् लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप लोगों को किसी और सुब्जेक्ट का पेपर चाहिए तो वीडियो को नीचे कमेंट करें जो सीम कमेंट आएंगे उस वीडियो उसका हम पेपर लेके आ जाएंगे बाकी आप लोग सबसे पहले आप लोगों को ए सेक्शन आईगी बी सेक्शन और सी सेक्शन आपके रहने वाली है पहले सेक्शन में आपको पांच कोशन आएंगे और पांचो कोशन आपको तीन-तीन नंबर के रहेंगे यह द्यान से रखना पांच कोशन आएंगे तीन-तीन नंबर के रहेंगे और पांचो के पांचो आप लोगों को कमपलसरी करने हैं आपको पहला question define positive economies आया है explain the meaning of marketing equilibrium बार-बार जहीं question repeat तो नहीं होते बट आप लोगो बता देख जिस unit से question आया है उसी unit से आने के उमीद रहती है इसलिए जो महंगा unit से उसको अच्छे से preparation आप लोग कर सकते हैं पहले आपको 5 question आएंगे 3-3 number के उसके बाद फिर 5 question हो रहेंगे 20 section में जिस 7-7 number के रहेंगे word कितने लिखने हैं कितने page का आपको paper करना है word limit आपको starting में दी हुई है बाकि आप लोग देख सकते हैं word limit की बात करें तो अगर आप लोगों को देख सकते हैं जहां पर each question carries आपको बाकि आप लोग अपने हिसाब से लिख सकते हैं ज्यादा लंबा लिखने के कोशिश नहीं करनी है अगर 7 number का question है फिर अपने हिसाब से 2 minutes का वीडियो रहता हमारा और वीडियो टाइम जदा होगे इसके करनें से आप लोग वीडियो को शेर करें कुशन आता है उस पर ज्यादा फोकस करें मारकाम आपको अपडेट करना ओल्ड पेपर प्रवाइड करवाना इसका पीडियाफ इसके का डिटेल के लिए हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जाइंट करें अब बेस्ट मिलते हैं नेस्ट वीडियो नेस्ट अपडेट के साथ कोई और नए पेपर लेकर